आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ Hello friends, our question is The radius of in circle of a triangle is 4 cm and perimeter of triangle is 20 cm What is the area of the triangle? हमें question में in radius दे रखी है in radius कितनी है? 4 cm is equal to 4 cm perimeter दे रखा है हमको S is equal to 20 cm अब S क्या होता है? semi perimeter यह हमें दे रखा है perimeter तो यहाँ पर क्या आएगा? P अब देखिए हमसे पूछा गया area of triangle अब area of triangle हमसे पूछा गया है in radius और perimeter हमको दे रखा है तो relation क्या होता है? relation हमारा क्या होता है? in radius is equal to delta upon S यहाँ पर इसका मतलब क्या होता है? area और S का मतलब क्या होता है? perimeter अब यहाँ value रख देते हैं अब in radius की value हमारी कितनी है? यहाँ पर 4 है यहाँ पर तो कितना जाएगा? 4 is equal to delta upon को निकालने semi perimeter अगर perimeter 20 है तो semi perimeter कितना होगा? हमारा 10 होगा तो delta इसका मतलब area area is equal to क्या हैगा? इसको इससे multiply कर देंगे 4 into 10 40 40 cm square हो जाएगा अपना answer option number 1 ओके? थेंक यू प्लासिक्स से ट्वेल से लेके नीट IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप यह WhatsApp कीजे अपने doubts 8 400 400 400 पर प्लासिक्स का नीट